चोरी हुए मोबाइल को अप कर सकेंगे ब्लोक वाट ट्रेक सत्रे माई को लॉंच होगा नया ट्रेकिंग सिस्टम हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप सब आई होग के आप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड चोरी हुए मोबाइल को आप कर सकेंगे ब्लॉक वाट ट्रेप 17 माई को लॉंच होगा नया ट्रेकिंग सिस्टम इनके बारे में जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें एंड लास्त तक बने रहें अगर आपका मोबाइल फोन गुम या चोरी हो गया है तो आपके लिए राहत की खबर है दरसल सरकार 17 माई को पूरे देश में एक ट्रेकिंग सिस्टम शुरू करने जा रही है इस सिस्टम के जरिये देश भर में लोगों को अपने गुम या चोरी हुए मोबाइल फोन को ब्लाग कर सकेंगे या उसका पता लगा सकेंगे दूर संचार विभाग के एक वरिष्ट अधिकारी ने राविवार को यह जानकारी दी प्रोधगी की विकास निकास सेंटर फॉर डेवलेप्मेंट और तेलिमेक टेक्स अभी दिल्ली महाराष्ट करनाटगा और प्रुवतर राज्यों समेथ कुछ दूर संचार 100 किलोमेर्ट सेंटर एक्विपमेंट आइडेंटिटी रेजिस्टर ट्रेकिंग सिस्टम को प्रोधगी की आधार बर चला रहे हैं 17 मई को इस सिस्टम को पूरे देश में लाउंच किया जाएगा हाला कि सी डॉट के सी इओ और चेर्मेन राजकुमार बात्याई ने इस तारिक की पूष्टी नहीं की है लेकिन उन्होंने कहा कि यह सिस्टम पूरे देश में लाउंच करने के लिए तैयार है सी डॉट ने सभी दूर संचार नेटवर्क पर क्लॉंड मोबाइल फोन के इस्तमाल का पता लगाने के लिए इस सिस्टम में नई खूबिया जोड़ी है सत्र माई को लाउंच होगा नया ट्रेक सिस्टम IMEI नंबर के जरिये लगेगा पता सरकार ने देश में मोबाइल उपकरनों की बिगरी से पहले इंटरनेशनल मोबाइल एक्विप्मेंट आइडेंटिटी का खुलासा करना अनिवाल कर दिया है मोबाइल नेटवर्क के पास मनजूर IMEI नंबरों की सूची होगी जिससे अब उनके नेटवर्क में अधिकरित मोबाइल फोन के परविश का पता लग सकेगा सीम कार्ट नंबर को भी कर सकते हैं एक्सेस CEIR के जरिये यूजर्स अपने सीम कार्ट नंबर तक एक्सेस कर सकते हैं अगर कोई दूसरे ID के माध्याम से सीम का उप्योग करता पाया जाता है तो उसे ब्लॉग कर सकते हैं CEIR पर दिये गए वीवरन के मुदाबिक यूजर्स अपने मुबाइल फोन को ब्लॉग और ट्रेक कर सकते हैं हेलो फ्रेंड तो आपको जानकारी कैसा लगा वीडियो में कॉमेंट करें एंड वीडियो को लाइक करें वीडियो में पूरी तरह बनने के लिए धन्यवाद